नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Dhakad agriculture में। किसान भाइयों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सोयाबीन की वैरायटी Rvsm 2011-35 के बारे में। वीडियो में जो आप सोयाबीन देख पा रहे हैं, यह Rvsm 2011-35 soyabean है और इस वीडियो में हम आपको इस वैरायटी की पूरी डिटेल के साथ में जानकारी देने वाले हैं। पिछले साल इस वैरायटी का प्रदर्शन काफ़ी अच्छा रहा था और जिन जिन किसान भाइयों ने इस वैरायटी को लगाया था, वो किसान भाई इस वैरायटी से काफ़ी ज़्यादा खुश हैं और इस साल भी इसी वैरायटी की खेती करने वाले हैं। किसान भाइयों, इस वीडियो में आगे आपको इस वैरायटी के बारे में बहुत ही शानदार जानकारी मिलने वाली है। आपसे निवेदन रहेगा, आप इस वीडियो को अंत तक देखें ताकि आपको भी इस वैरायटी के बारे में सारी जानकारी समझ में आ जाए और आप इस वैरायटी को लगा सकें। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। किसान भाइयों, बात करते हैं अगर Rvsm 2011-35 variety के बारे में, तो इस वैरायटी की उम्र 100 से 110 दिन की होती है। मतलब यह वैरायटी 110 दिन के अंतराल में पककर तैयार हो जाती है। अगर इसके पौधे की हाइट की बात की जाए तो इसके पौधे की हाइट पचहत्तर से पिचासी छियासी सेंटीमीटर के आसपास रहती है। किसान भाइयों, इसका दाना बोल्ड और चमकदार होता है। साथ ही साथ इस वैरायटी के अंदर भी फलियां चटकने की समस्या नहीं आती है। किसान भाइयों, इसकी पहचान के बारे में बात करें तो वीडियो में आप देख पा रहे हैं इसकी जो फलियां हैं बिल्कुल चिकनी है। मतलब इस वैरायटी की फलियों पर आपको रूहें देखने को नहीं मिलेगी, बाल वाल देखने को नहीं मिलेंगे, पूरी तरीके से चिकनी फलियां होती है। इसके अलावा इस वैरायटी में फलियों का जो भराव होता है वो गुच्छों में होता है, तीन दानों वाली फलियां होती है और फलियों का भराव नीचे से ही स्टार्ट होता है। किसान भाइयों, अगर आप इस वीडियो में देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा फलियां इस पौधे पर लगी हुई है। इस वैरायटी की खेती हमने खुद ने पिछले साल की थी, काफ़ी अच्छा प्रोडक्शन निकला। किसान भाइयों, अगर इसकी पैदावार की बात करें तो मैंने खुद ने छः क्विंटल पचास किलो एक बीघा से इस वैरायटी का उत्पादन लिया हुआ है। अब किसान भाइयों, इसकी पैदावार का अंदाज़ा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि इस वैरायटी का जो एवरेज उत्पादन है, अगर हम अच्छी तरीके से खेती करते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा सात से साढ़े सात क्विंटल प्रति बीघा के हिसाब से और तेरह से चौदह क्विंटल प्रति एकड़ के हिसाब से इसकी पैदावार निकाल सकते हैं। किसान भाइयों, अगर आप इस वैरायटी को लगाते हैं तो काफ़ी अच्छी पैदावार ये वैरायटी देती है, लेकिन यह वैरायटी थोड़े लंबे समय में पककर तैयार होती है, जैसे कि 110 दिन। तो लास्ट में अगर पानी की समस्या आती है, अगर आपके पास पानी की सुलभ व्यवस्था है, उसी स्थिति में आप इस वैरायटी को लगाएं, क्योंकि यह वैरायटी थोड़ा लंबा समय लेती है पकने में। जैसे कि जे एस पचानवे साठ, जे एस बीस चौंतीस की तरह ये वैरायटी जल्दी पककर तैयार नहीं होती है। तो इसलिए अगर आपके पास पानी की अच्छी व्यवस्था है तो आप ऐसी स्थिति में इस वैरायटी को लगा सकते हैं।
किसान भाइयों, इस वैरायटी की इस समय पर काफ़ी ज़्यादा डिमांड है। अगर इसके बीज की बात की जाए तो अगर आप इसका बीज मंगवाना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए मोबाइल नंबर पर आप फ़ोन लगाकर इस वैरायटी का बीज या फिर इस वैरायटी के अलावा भी अन्य वैरायटी का बीज मंगवा सकते हैं। इनकी खुद की अपनी दुकान भी है जिसका नाम है श्री कृष्णा खाद बीज भंडार सिंगोली। तो आप यहाँ से किसी भी प्रकार की वैरायटी का बीज मंगवा सकते हैं। किसान भाइयों, उम्मीद रहेगी वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।